अब हमारा टास्क किये है कि अब हम लोग को जो है टेक्शिरिंग समझना है कि इस सौट फिर में टेक्शिरिंग कैसे हो सकती है देखें मॉडिलिंग तो बहुत एंडलेस है और जितना हम प्रैक्टिस करेंगे उतना हम सीखते जाएंगे आपको बेसिक टूल्स का ध्यान अटना है कि हम कंट्रोल आर से एजस डाल सकते हैं इस से एक्शूट कर सकते हैं ठीक है यह तो हमारे लिए बड़ी अच्छी चीज़ है और भी चीज़ हम सीखेंगे अभी आगे जाके टूल्स के अंदर और मॉडिफार हमारे लिए बड़ी यह रेंडर प्रॉपर्टी में जाएंगे तो आपको रेंडरिंग एक ऑप्शन मिलेगा ठीक है यह आपके भी काम आएगा जहां और टेक्श्रिंग हमको मिलता है सेकंड आउप्शन यहां पे एक स्फियर बनाए जिस पर लिखा माटेरियल प्रॉपर्टी तो यहां किसी बना सकते हैं मैं फरस्ट और यह रॉड है ना इस रॉड की उपर एक मटेर लगाना चाहूंगा और क्या लगाँगा मैं इस पर कुछ ब्लाक कलर की इसको रॉड बना जाता हूं ठीक ना ऐसा तो उससे पहले मैंने बहुत प्लेन और बना दे तो हमने शिफ्ट ए प्रेस कर और मैं मैंश में गया और मैंने बहुत एक जमीन पर प्लेन बना दो ऐसा करके और स्केल दूल की मदद से आप इसको कुछ ना स्केल कर दो बीच में से कुछ इस तरीक से ऐसा इससे फायदा क्या हो कि हमने यह जो ऑब्जेट यहां बना रखना यह करके ऐसा यह पूरा का प अब दिखा रहा है कि हम इसे लग सकते हैं तो वापिस दबाया हमने मटेल प्रिव्यू पर चलेगा फिलाल के लिए यह काफी हमारे लिए अगरा कि यह जो सर्फेस है नीचे रॉड वाली इसके लिए हम क्या करेंगे इधर जाने के बाद में क्यूब 001 है यहां पर देखन तो आप ने नियो एक नया मटेल लगा तो बड़ सीधर डरेकली सर्फेस के उपर अच्छा उसका नाम देता हूँ आप हमने ऑला फ्रेम एफ रई एमी फ्रेम ठीक है ऐसा तो मटेल का नाम ही फ्रेम है फ्रेम के अंदर देखो कई तरह का मटेल टाइप होगा सर्फेस में कुछ चाहिए हमने या पर जो बेस के लड़ना उसको चेंज करने के कुछिश करी हमने बोले इसको डाक कर लो कुछ ऐसा ही है तो देखो यह अपने आप डार कोई सर्फेस ऐसी इसके बाद में अगर मालो रेंडरिंग पर जाते ना ऐसा करके और रेंडरिंग टाइप हम थ यह संद लागा तो ऐसी और सब्सक्राइब अपने यह उपर और यहां में रखा और उसको ड्राइब कर ले ताकि श्याडव अपना तिरिशी हो जाए हम रपास यह ऐसे संद के प्रपरटी में बहुत सरे पारमेटर होता है आप जब एंगल वेल्यू बढ़ाओ तो आप थ इसको स्मूथ करने के लिए अगर मैं चाहूं ना तो यह जो आप्शन था मेरे पास प्रपरटी में मेर अब वेल्यू तो लगा दिया था मैं यहां पा जाएक सब्डिवाइड भी लगा सकता हूं तो सब्डिविजन यह करेगा है इसको और मेरे वेल्यू एंड सब्डिव इसके बाद मैं अब जो मैटलिक करने दो मैं अटलिक वेल्यू बढ़ा दूगा तो आप ज़ूआ गया गया है यह ऐसा दिख रहा है को यह नो इसी कसांसे तकर मान लीए मैं यह जो सर्फेस यह इस पर भी टेक्श्य लगाना चाहता हूं तो बड़ा ही आसान है आपने इस पर दिया base, base के लिए आप फिर से surface पे जाएंगे, new पे click कर दिये और इस material कर नाम दे दिये base, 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 enter, इसको हम कुछ अब तक brown कर लेते हैं या orange या brown जिसा shade कुछ कर लेते हैं, अब मान लिए यही कही shader, shader या texture मुझे इस surface पे लगाना है, तो आप ही जो material के drop down list में जाएंगे तो यहां पे आपको तीनो material में लेंगे, जो आपके पास में है, जो default था, frame और base का, मैंने base पे click कर दे तो base material यहां भी लग गया, याद रगिए सारे material मुझे कहां लगाना चाहिए, material मुझे object mode में लगाना चाहिए, मैं इस पे कोई image भ लगाने के लिए मुझे क्या करना होगा, यह जो base जहां color लिखना है, इसके बगल में आपको dot दिख रहा है, इस dot पे click करेंगे तो modifier type की window खुल जाती है, और इसमें आप जाकर image ला सकते हो बाहर से, ठीक है, और वो बूचता है, बाहर से image आपको कहां से लानी है, मैंने automatic ल folder में कुछ images रखी हैं आपके लिए, आप चाहिए तो internet से download कर सकते हैं, बढ़ा folder में जाके ला सकते हैं, ठीक है, इसके लिए मैंने क्लिक करा, यहाँ पर यह new नाम का option है, यह open नाम का option पर click करूँगा, वो मुझे पूझे कहां से texture लाना चाहते हो, तो मैंने इस पूरे path के आपके सामदर रखे हुए, तो मुझे यह कुछ एक texture दिख रहा है, मैंने इस पर click करके बोला open image, तो आप देखे वो texture यहाँ पर बड़ी असानी साह करके लग गया, बहुत अधा stretch एक खिचा हुआ texture है, मैं इसको ठीक कर सकता हूँ, बाद में भी, लेकिन अभी फिलार के मैंने आपको समझा देखे हैं, हम texture में image 5 भी चाहें तो लगा सकते हैं, अब बाहर से लाकर भी images apply कर सकते हैं, ठीक है, और अगर मैं यहाँ पर texture mode में जाता हूँ, यह corner में viewport shading में तो यह texture में खराब हो रहा है, इनको मैं ठीक कर सकता हूँ, ठीक करने के लिए आप देखें यहाँ पूट दिखे रहा है, ठीक है न, यह वही properties है, नीचे आपको यहाँ पर जो ना मतलब एक बड़ा ही अच्छा window है आगे अपना जिसका नाम है वाल पर shader editor, कोई भी shading आप डालेंगे तो इसको आप यहाँ पर edit कर सकते हैं, ठीक है और यहाँ पर आपको यह window खुलत यह जो second window ना यहाँ पर यूव एडिटर ओपन करना चाहते है, तो आप यह करेंगे जो corner में drop down list ना यहाँ पर इस पर click करेंगे, तो यह बताया है कि इस window को काया में convert कर सकता है, मैंने बहुत यूव एडिटर में convert कर दिये, अब यह surface को मैं select करता हूँ उसके मुझे यहाँ पर object mode से चले आँगो, edit mode में, edit mode में जाती है, मैं देखूँगा, तो मुझे यहाँ पर यह surface है ना पूरी, इस surface के सारे vertex करता हूँ तो आप देखिए, surface यहां रखी हुई है, और इतना वारा texture इस पर लगवा हुआ है, ठीक है ना, तो क्या मैं इसको unwrap कर सकता अभी जितने, जहां जहां पर यह vertex रखे हो ना, तो उतना उतना टेक्शर देख रहा, बाकी टेक्शर मेरा wastage है, तो या तो मैं इन सारे के सारे, यू इसको still करके move करो तो आप देखिए, texture पर फरक पड़ता है, select करो, जी दबाओ, और इसको move करो, तेक्शर वहां move होता है सब जगा एक ही जैसे texture चड़ना है तो आप यह करोगे, यहां पर यूवीज को straight करोगे, इसको drag करके यहां रख लोगे, and again S प्रेस करके, इसको scale कर दोगे, ऐसे करके, S और X अगर प्रेस करके तो आप इसको direction scaling दे सकते हो, ऐसे करके, और G प्रेस करके वापे लिए, पूर यहां पर यहां पर आप wireframe से बाहर निकलते हो, और आप material mode में आते हो, तो आप देखो आपका texture कितना perfect आया, यही काम आप जो ना, मतलब इस edit mode से बाहर निकलके object mode में आ जाओ, और exactly same process आप नीचे वाली के साहनत भी इस्तेवार कर लो, इधर भी, ऐसा, आप यहां पर इसक लिए कुछ इतना ऐसा, ठीक है, यह हमारे लिए बढ़ा अच्छा हो गया, इसके बाद मैंने बोला कि क्यों आपन सब को करते हैं, old press करके इसको top view में ले लेता हूं मैं, कुछ ऐसा यह देखो, यह ऐसा, top view आ गया, तो मैं यहां से इसको मतलब unwrap करना चाहूंगा, तो you press क मैं आपने बोला project from the view, यह दो कितना perfect position हुआ, सारे vertex को sell करा, G press करके इसको बीच में रख दिया, S press करके इसको scale कर दिया, इसके लेता के पूरा maximum media कबर हुआ है, X और X press करके इसको ऐसा लंबा भी खीज़े, ताकि जो आजब दो जगा छुटी ना, उन सब को हम बचा लें, और फिर से G press करके इसको अंदर लिया है, मैं ऐसे करके यह, तो जब यहां पर जाओंगा, मैं इस वाले view में जाओंगा, जो मैं एक परस्पेक्टिव यूँ ना, इधर यूजर परस्पेक्टिव, इधर जाकर जब मैं wireframe mode से बाहर निकलूँगा, और material mode में आऊँगा, तो मैं देखूँगा, मैं बड़ा अच्छा material इसका भी set हो गया, जैसी मैं edit mode से बाहर निकल का object mode में आता हो, तो आप आप यहां पर बहुत काम आएगा और आप यहां पर बहुत अच्छी चीज़े कवर कर पाऊगे उसके अंदर, ठीक है, तो थैंक यू सो मच, अब हम नेक्स क्लास में देखते हैं कि हम पूरे interior कैसे डेफलाइगा, तो आप यहां पर बहुत अच्छी चीज़े कवर कर करेंगे,